मेरे जिगरी दोस्तों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आइए आज के इस लाइफ मैनेजमेंट में अपन कल के ही विषय को आगे बढ़ाते हैं और आपको याद होगा कि कल मैं चित्रों के बारे में बात कर रहा था कि किस तरीके से चित्रों से भी लगातार ऊर्जा निकलती रहती है। यदि आपने आइंस्टीन को जरा भी पढ़ा होगा तो आइंस्टीन ये मानते ही थे कि जितनी भी भौतिक वस्तुएँ हैं, जो कुछ भी हम इस जगत में देख रहे हैं, वे सब की सब वस्तुएँ ऊर्जा का संगठित रूप है, यानी कि ऊर्जा जम गई है, जैसे पानी जम करके बर्फ बन जाता है, उसी तरह से जो ऊर्जाएँ हैं वो जम जाती हैं और जब जम जाती हैं तो अलग-अलग रूपों में हमें दिखाई देती हैं। इसका मतलब है कि प्रत्येक वस्तु में ऊर्जा है और आगे उन्होंने ये भी कहा कि प्रत्येक वस्तु से ऊर्जा निकलती भी रहती है। अगर वस्तु साफ सुथरी है, अच्छी है, सुंदर है तो उससे पॉजिटिव ऊर्जा निकलेगी और यदि सड़ी गली है, गंदी है तो उससे नेगेटिव ऊर्जा निकलेगी। उन्होंने जिस संदर्भ में पॉजिटिव और नेगेटिव ऊर्जा की बात की वो हम अपने संदर्भ की बात कर रहे हैं, यानी कि पॉजिटिव ऊर्जा जो हमें अच्छी लगती है, जो हमारी मदद करती है, नेगेटिव ऊर्जा जो हमें अच्छी नहीं लगती और हमें भटकाती है, हमारी क्षमताओं को कमजोर करती है। इस संदर्भ में उन्होंने पॉजिटिव एनर्जी और नेगेटिव एनर्जी की बात कही थी। तो फ्रेंड्स, जो भी चित्र हमारे सामने होते हैं डेफिनेटली उनसे ऊर्जा निकलती है। देखिए, जब मैं चित्रों की बात कर रहा हूं तो आप इसे किसी भी चित्र के संदर्भ में देख सकते हैं, चाहे वो प्राकृतिक दृश्य हो, चाहे वो एक्टर एक्ट्रेस हो, चाहे वो किसी ईश्वर का चित्र हो, कोई भी चित्र, यहां तक कि वो विभत्स चित्र भी हो सकता है कि जिसमें कोई भूत है, प्रेत है, कुछ भी है, मर्डर का है, खून बिखरा हुआ, कोई भी चित्र हो, उनसे ऊर्जा निकलती है। अब सवाल ये होता है कि ऊर्जा तो उससे निकल रही है, लेकिन क्या हमारे पास रिसीवर है? हमारी भूमिका क्या है? देखिए, हमारी जो सबसे बड़ी भूमिका है वह यही है कि हम अपने आप को कैसे दुरुस्त कर पाते हैं। चारों ओर से ऊर्जा आ रही है, आ रही है, आती रहे। अगर मेरे पास अपना रिसीवर नहीं है जो उस ऊर्जा को ग्रहण कर सके, तो सीधी सी बात है कि उस ऊर्जा का मेरे ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं होगा, रत्ती भर भी प्रभाव नहीं होगा। तो चित्रों से तो ऊर्जा निकल रही है, हम उसे महसूस नहीं कर पा रहे हैं। अगर हम महसूस नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वहां ऊर्जा मौजूद नहीं है। तो दोस्तों, यहीं पर जो हमारे लिए सबसे बड़ी चुनौती खड़ी होती है वह होती है अपने रिसीवर को दुरुस्त करना, ठीक करना। और सबसे पहली जरूरत तो यही है कि हम अपने अंदर एक रिसीवर पैदा करें, एक मैकेनिज्म लाएं।
मैं कई बार आप लोगों से शायद लाइफ मैनेजमेंट में ही बता चुका हूँ कि जैसे मान लीजिए कि आपका ड्राइंग रूम है, ड्राइंग रूम में आप बैठे हुए हैं, चीजें कुछ भी नहीं जैसी रखी हुई है वैसी दिखाई दे रही हैं। आप एक डब्बा सा ले आते हैं और अपने ड्राइंग रूम में रख देते हैं, फिर उस डब्बे को एक ऊर्जा से जोड़ देते हैं और इसके बाद फिर आप कुछ बटन वटन दबाते हैं और पता लगा कि जो डब्बा आप लेकर के आए थे उस पर रंग बिरंगी तस्वीरें दिखाई देने लगी हैं। इसका मतलब यह हुआ कि जो ऊर्जा थी, जो तरंगे थी, जो दृश्य आप देख रहे हैं वो दृश्य पहले भी आपके ड्राइंग रूम में मौजूद थे, लेकिन आपको दिखाई क्यों नहीं दे रहा था? क्योंकि उसको देखने के लिए जिस माध्यम की जरूरत होती है उस माध्यम का अभाव था। और जैसे ही आपने उस अभाव को पूरा किया, वे ऊर्जा, वे तरंगे, वे दृश्य चित्र, वो रंग, वो आवाज, देखिए कि कितनी सारी चीजें आपके ड्राइंग रूम में मौजूद हैं। जैसे ही आपने उन सिस्टम को ठीक किया, लेकर के आए और चालू कर दिया, वैसे ही देखिए कि वो डब्बा जो बिल्कुल नीरस था, पता नहीं किस तरीके था, सादा सा था, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, कितनी सारी चीजें दिखाने वाला बन गया है। तो दोस्तों, जब मैं चित्रों से ऊर्जा की बात कर रहा हूँ तो सच पूछे तो उससे अधिक बात मैं हम सबके अपने अपने रिसीवर के बारे में कर रहा हूँ। और ये जो रिसीवर है ये सीधे सीधे फ्रेंड्स हमारी अपनी भावनाओं से जुड़ा होता है कि जो मेरे सामने चित्र है उसके प्रति मेरी भावनाएँ क्या हैं। अगर मेरी भावनाएँ गहरी हैं, निष्ठावान हैं, पवित्र हैं, पवित्र का मतलब यहां शुद्धता से आप लगा लीजिए, शुद्ध हैं, तो मान करके चलिए कि उस चित्र से जो ऊर्जाएँ निकल रही हैं, वहाँ से जो तरंगें निकल रही हैं, आ रही हैं, उन्हें आप महसूस करेंगे। और जैसे ही आप उन तरंगों को महसूस करने लगेंगे, सीधी सी बात है कि आपकी जो फिजिकल सिचुएशन है, यानी कि जो शारीरिक स्थिति है और जो मानसिक स्थिति है और जो भावनात्मक स्थिति है, उनमें तत्काल परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। और ये जो परिवर्तन होगा, मान करके चलिए कि ये बहुत ही सकारात्मक परिवर्तन होगा, ये मदद करने वाला परिवर्तन होगा, हम में ऊर्जा का संचार करने वाला परिवर्तन होगा। दोस्तों, सच पूछिए तो जिस दिन हम अपने इस रिसीवर को बेहतर बना लेते हैं, उस दिन से हमें ये जो तस्वीरें हैं बोलती हुई सुनाई पड़ती हैं। ये जो तस्वीरें हैं ये ऐसा लगता है जैसे कि हमें देख रही हों। ये जो तस्वीरें हैं ऐसा लगता है जैसे कि हमारा मार्गदर्शन कर रही हों, इशारा कर रही हों, हमें बता रही हों कि तुम्हें ऐसा करना चाहिए। हालाँकि ये बातें मैं जानता हूँ कि बहुत ज्यादा विश्वसनीय आपको नहीं लग रही होंगी, लेकिन दोस्तों ये सच है। आप सब इस पर थोड़ा सा विचार करें और अपने जीवन के उन अनुभवों को याद करने की कोशिश करें, उन क्षणों को पकड़ने की कोशिश करें जब सच में आपको इस तरह का कुछ एहसास हुआ हो।
तो फ्रेंड्स, अब आप सबसे इजाज़त चाहूँगा।